हेलो मित्रों, बहुत दिनों से 2018 से 21 सत्र वाले का बीए वाला रिज़ल्ट आना बाकी था तो उसका रिज़ल्ट आ गया है। कैसे चेक करना है इसके लिए आपको बता रहे हैं कि हम डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे चुके हैं, तो लिंक वो जो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है उस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट रिज़ल्ट पर जा सकते हैं। आपको गूगल में, क्रोम में, ब्राउज़र में जाके उस लिंक पर क्लिक करना है और जैसे क्लिक करेंगे आपका देखिए दो part BA part two अट्ठारह इक्कीस का रिज़ल्ट यहाँ पर दिया हुआ है। इस ये ड्राइव का रिज़ल्ट है, इसमें अलग-अलग कॉलेज का ये बना हुआ है, DK college, HD college, MM college, ये आरा का है, MV college, PC college, SS college, जो भी है, एसबीएम, जितना भी कॉलेज का रिज़ल्ट आ गया है ये सारा रिज़ल्ट यहाँ पर दिया हुआ है। एएस कॉलेज विक्रमगंज, देखिए अलग-अलग कॉलेज का नाम के साथ दिया हुआ है। आप जिस भी कॉलेज का स्टूडेंट हैं अपने उस फाइल में क्लिक करना है और रिज़ल्ट अपना देख लेना है। तो अब देखिए ये अलग-अलग था, ये कंबाइंड फाइल है और जो ये फोल्डर बना हुआ है ये फोल्डर इसमें सब्जेक्ट वाइज अलग-अलग फाइल बना है। जैसे एमवी कॉलेज पर हम चलते हैं तो एमवी कॉलेज में क्लिक किए तो इसका अंदर में अलग-अलग सब्जेक्ट का फाइल बना हुआ है, इकोनॉमिक्स का, इंग्लिश का, हिंदी का, history, philosophy, political science, psychology, Sanskrit, और ये नो ऑनर्स है तो इसमें हो सकता है फेल वाला विद्यार्थी का होगा जिसका कोई डिटेल्स नहीं सही से पता हो। तो ये रिज़ल्ट यहाँ पर आया हुआ है। तो हम अभी जैसे कि फ़िलासफ़ी का चेक करते हैं, तो इसको आप ऐसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये खुल जाएगा, जितने विद्यार्थी हैं उसका रिज़ल्ट यहाँ पर आ जाएगा। तो रोल नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर, ये सब दिया हुआ है, नाम है, ये शुरू में ऑनर्स पेपर में कितना नंबर आया है ये दोनों उसका है। उसके बाद सब्सिडरी का है, दो सब्सिडरी, फिर कंपोजिशन और ओवरऑल ग्रैंड टोटल कितना नंबर हुआ ये यहाँ दिया हुआ है। और फिर सबको मिला करके विद्यार्थी का रिजल्ट फाइनली क्या हुआ रिमार्क में दिया हुआ है लास्ट में, पास या प्रमोटेड या फेल जो होते हैं। तो यहाँ पर पास भी है, प्रमोटेड भी है। तो प्रमोटेड कब होता है, जब तीन पेपर में कम से कम पास हो और दो या एक में फेल हो गया हो, तो 33 से कम आ गया होगा नंबर तो फेल हुआ होगा किसी में। जैसे कि यहाँ पर देख रहे हैं कि एक विद्यार्थी जो है ये फेल है क्योंकि इंग्लिश में इसने नहीं, इसका जीरो दिखा रहा है, तो इंग्लिश में सिर्फ पेपर नहीं जमा किया होगा। तो ये सब अलग-अलग कारण होता है कि विद्यार्थी का रिजल्ट ख़राब होता है।
अब फेल विद्यार्थी को उसी पार्ट में रहना पड़ता है। अब ये प्रमोटेड जो हो गया उसको जो है क्या करना होगा, फिर से एग्ज़ाम फॉर्म भरना पड़ेगा और जिस पेपर में वो फेल हुआ है उसमें एग्ज़ाम देना होगा फिर से। जैसे देखिए हिस्ट्री का चेक कर रहा है तो हिस्ट्री का सत्ताईस पेज में रिजल्ट है। तो इसमें जो है आप कंप्यूटर से जब खोलेंगे तो कंट्रोल प्लस एफ करेंगे, यानी फाइंड करके अपना रोल नंबर डालेंगे तो वो उस पेज में चल जाएगा। जब पेज में चल जाएगा तो उस पेज में अपना देख लीजिएगा और पूरा पेज को प्रिंट कर लीजिएगा, वही आपका रिजल्ट काम आएगा। तो मेरे ख्याल से आप सब समझ गए होंगे कि रिजल्ट कैसे चेक करना है। इसमें आप सब देख भी सकते हैं, रिजल्ट कई तरह का है, पास इन अपीयरिंग ये सब भी है, अलग-अलग रिजल्ट है, पास है, प्रमोटेड है। अब उनका पूरा रिजल्ट जिस भी विद्यार्थी का है उसका देख करके ही समझ में आएगा कि ऐसे स्टूडेंट्स का क्या करना है, क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए डेट तो नहीं दिया गया है, लेकिन पब्लिकेशन डेट लिखा हुआ है। देखिए ये कब पब्लिश हुआ है तो चार दिसंबर को ही हुआ है, लेकिन जारी भले अभी हुआ है, लेकिन इसमें जो पब्लिकेशन डेट है वो चार दिसंबर का ही है। तो रिजल्ट पहले से तैयार था, ऐसा आप कह सकते हैं, बस बाहर नहीं निकला था, स्टूडेंट के पहुंच से दूर था। तो ये अट्ठारह इक्कीस का रिजल्ट हुआ। अब इसी रिजल्ट के आने के बाद, चूँकि पहले कॉमर्स का आ गया है रिजल्ट, अब फिर जो है साइंस का आ गया, उसके बाद अब ये आर्ट्स का भी रिजल्ट आ गया। इस तरह से अब जो है पूरा रिजल्ट तैयार हो गया है। अब जो पास हो गए हैं उनका पार्ट थ्री में एडमिशन होगा, एग्ज़ाम फॉर्म भराएगा, पार्ट थ्री का एग्ज़ाम होगा और इस तरह से कंप्लीट हो जाएगा। जिसका पार्ट टू में प्रमोटेड फेल हुआ है उनको फिर से एग्ज़ाम देना पड़ेगा उन्नीस बैच के साथ में, और तब पार्ट थ्री का उनका आगे प्रोसेस चलेगा। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। धन्यवाद।